हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी। वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ में बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। तो आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स आलू का बहुत ही बेहतरीन नाश्ता। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप रोज़ रोज़ रोटी पराठा बनाकर बोर हो गए हैं तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ मैंने लिया है फ्रेंड्स तीन आलू, तीन प्याज, चार हरी मिर्च। तो मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर लीजिएगा। तो प्याज और आलू के छिलके उतार के हमें अच्छे से पहले धो लेना है। यहाँ दो कटोरी मैंने बेसन लिया है। तो ज़्यादा मात्रा में अगर आपको बनाना है तो आप आलू प्याज की मात्रा बढ़ा दीजिएगा। बेसन आप दो कटोरी की जगह चार कटोरी कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम आलू को कद्दूकस कर लेंगे। तो चलिए पहले जो अदरक कद्दूकस करने वाला होता है मैं उसी में कर रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा है। ये देखिए आपके पास जो हो आप उसी में कर लीजिएगा। तो आलू का बस हमें कद्दूकस करना है। प्याज और हरी मिर्च को चाकू से हमें बारीक बारीक काटनी है। ये नाश्ता एकदम झटपट बनकर तैयार हो जाता है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप इसे चटनी के साथ खाइए या फिर चाय के साथ में ऐसे ही खाइए, ये सबके साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया। प्याज को काट लेती हूँ बारीक बारीक। तो इस तरह से हमें प्याज को भी काट लेना है। तो तीनों को मैंने अच्छे से कट कर लिया है। अब बेसन में हम मिक्स करेंगे। तो चलिए बेसन में हम आलू, प्याज और हरी मिर्च को डाल देते हैं। तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो, या फिर घर में छोटे बच्चे हों तो आप हरी मिर्च मत डालिएगा, आप पिसी हुई लाल मिर्च ऐड कीजिएगा ताकि बच्चे आराम से खा सकें। तो यहाँ मैंने तीनों को इसमें डाल दिया। अब इसमें डालेंगे हम जीरा। तो ये खड़ा जीरा है एक चम्मच के करीब, इसे डाल देंगे। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और थोड़ा सा इसमें हल्दी डालेंगे कलर के लिए। तो हल्दी भी हमें आधी चम्मच से कम ही डालना है, ज़्यादा नहीं। अब इन सबको एकदम अच्छे से हम हाथ से पहले मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें हाथ से अच्छे से इसे ऐसे मिक्स करना है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। तो इसका हमें भजिया जैसे पकौड़े जैसे घोल नहीं बनाना है, जैसे एकदम गीला नहीं बनाना है और एकदम सख्त भी नहीं रखना है। इसे हमें इतना रखना है कि हम इसे टिकिया जैसे बना सकें। तो ऐसे थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, एक ही बार पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो बेसन है तुरंत गीला हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ऐसे हम इसे मिक्स करते जाएंगे और एकदम इसे हमें पतला नहीं रखना है, थोड़ा सा नरम हमें रखना है बस, इसे एकदम सख्त भी नहीं।
तो चलिए मैं आपको पानी मिक्स करके और मिला के बताती हूँ कि इसे हमें कितना रखना है। तो ये देखिए, बस इसे हमें इतना ही गीला रखना है, इससे ज़्यादा गीला हमें नहीं करना है। इससे ज़्यादा गीला हो जाएगा तो फिर जब हम बनाएंगे तो फिर ये नहीं बनेगा अच्छे से। तो बस ये हमारा तैयार हो गया। अब इधर मैंने गैस ऑन करके एक कढ़ाई चढ़ा दिया है। अब इसमें डालेंगे हम तेल। तो चलिए पहले तेल डाल देते हैं। तो ये रिफाइन का तेल है, तो पहले इसमें मैं तेल डाल देती हूँ। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो इसमें थोड़ा सा हम बेटर डाल के देखेंगे, अगर वो बेटर ऊपर आ जाएगा तो आप समझ जाइए कि तेल गर्म हो गया है। ये देखिए, मैं थोड़ा सा ऐसे डाल रही हूँ, तो ये ऊपर आएगा तभी तेल एकदम अच्छे से गर्म, आपको पता चल जाएगा कि ये गर्म हो गया है। अभी अच्छे से गर्म नहीं हुआ है। गैस को मैंने मीडियम ही रखा है। ये देखिए, तो देख लेते हैं पहले, थोड़ा सा मैंने तेज़ और कर दिया ताकि तेल जो है अच्छे से गर्म हो जाए। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं डालना स्टार्ट कर रही हूँ। तो इसे हमें हाथ पे चपटा चपटा बना के, टिकिया जैसे हमें बना के इसे डालना है। ये देखिए, गोल गोल मत बनाइएगा, ऐसे चपटा चपटा बनाइएगा हाथ में लेके, और ऐसे हमें चपटा कर देना है। उसके बाद इसमें हमें डाल देना है। तो जब आप इसे डालें उस समय गैस को आप थोड़ा सा कम कर दें और डालने के बाद फिर गैस को आप मीडियम कर दें। तो गैस को मैंने थोड़ा सा कम किया है ताकि तेल के जो छींटे हैं वो हाथ पे ना आए। अब मैंने गैस को फिर से तेज़ कर दिया। अब इसे हम एक साइड जब सिक जाएगा तो ऐसे धीरे धीरे पलटते जाएंगे। ये देखिए, और इसे ब्राउन होते तक हमें इसे तल लेना है अच्छे से, ताकि अंदर भी कच्चा ना रहे, अच्छे से अंदर पक जाए। तो इस तरह से हमें इसे तल के और निकालते जाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरा बना लिया और ये हमारा आलू का झटपट नाश्ता बनकर तैयार हो गया। अब यहाँ मैं सर्व करके दिखाती हूँ। तो यहाँ मैं चना दाल का चटनी बनाई थी, उसे मैं रख रही हूँ। साथ में प्याज रखा है, मिर्च मैंने हरी मिर्च तल लिया है। और इस तरह से नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया फटाफट। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, देखने में भी ये बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत ही कम सामान में बनकर ये आलू का नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो जाता है। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ कि कैसी बनी है। ये बहुत ही टेस्टी बनी है। ये देखिए, ऐसे मैं तोड़ के आपको दिखा रही हूँ। मैं थोड़ा सा टेस्ट करके आपको बताती हूँ। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।